देश का पैसा लूटा तो गया है अब जोब देश का पैसा लूटा गया है उस पर ज्यांत है तो इस में इसमें प्रॉब्लम क्या है लगुपति रागब राजा राम पतित पावन सीथा राम का रास्ता छोड़ कर सनातन को मिटाने के राष्थे पा गई हैं जब तक रहुल गांधी है कांग्रेस को कोई नहीं बचा सकता और रहुल गांधी जी को scored से कोई हटा नहीं सकता जब माल आता है तो कई तरह की समस्यां भी साथ लाता है तो यह तो कॉंग्रेस के नेताओं को बताना चाहिए कि इतना सारा सैकुडों करोड रुपए का जोने नोटिस मिला है तो आखिर क्यों मिला है तो इसका जवाब तो कॉंग्रेस पार्टी के नेता देंगे अठारा सो करोड हो या अठारा हजार करोड हो इसका जवाब तो जैराम रमेश और केसी बिन गोपाल जी को देना चाहिए सच बात यह है कि चोर कभी भी नहीं कहता के वो चोर है डाकू कभी नी कहता हो डाकू है लũेडरा कभी नी कहता हो ल३ेडरा है लेकिन सच बात यह है कि देश का पैसा लूटा तो गया है अब जो देश का पैसा लूटा गया है उस पर जांच चल रए है तो इसमें इसमें problem क्या है जो नेता ED, CBI या Income Tax की जांचों की जद में हैं वो अगर सच्चे देश वक्त हैं तो उन्हें जांच का सामना करना चाहिए नियाएपालिका पर भरोसा करना चाहिए मैं समझता हूँ कि भारत की नियाएपालिका एकदम सुतन्त है भारत की नियाएपालिका पर किसी भी सरकार का कोई दवाब नहीं है तो जब सरकार का दवाब नहीं अब नियाएपालिका अगर हमारे हक में खैसरा कर दे तो नियाएपालिका ठीक है अगर हमें नोटिस दे दे तो नयापाली का गलत है तो ये दोहरे माप दंड नहीं चलेंगे लगुपती, रागव, राजा, राम, पतित, पावन, सीता, राम का रास्ता छोड़कर सनातन को मिटाने के रास्ते पर आ गई है तो जो पारिटी सनातन को मिटाने के रास्ते पर आ गई हो जो पारिटी बंदे मात्रम और भारत माता की जैका रास्ता छोड़कर भारत के टुकड़े करने वाले रास्ते पर आ गई हो उस पारिटी को भगवान भी कैसे बचाएगा और जब तक राहूल गांधी है